संसद का आज दिन बहुत हंगामेदार रहा, क्योंकि जिस तरह से Rahul Gandhi ने कई आरोप भी लगाए और जिस तरह से हिंदू धर्म, सनातन धर्म के मसलों को लेकर वो चर्चा की, आज इस वजह से भी संसद का जो सत्र जो है वो काफी हंगामा बना। लेकिन इस मामले पर चर्चा करते हैं हमारे साथ में बीजेपी के सांसद Arun Govil जी हैं। सर, आज जिस तरह से चर्चा हुई, नेता प्रतिपक्ष के द्वारा कई ऐसे सवाल उठाए गए, फिर से हिंदू और सनातन की चर्चा हो रही है, इसको आप कैसे देख रहे हैं?
नहीं, आज जो भी कुछ हुआ वो बहुत ही क्षमा करने योग्य नहीं है। Rahul Gandhi जी ने जो भी कहा, हिंदू धर्म का जिस तरह से उन्होंने अपमान किया, हिंदुओं का अपमान किया उन्होंने, हाथ उठाकर ऐसे हाथ फैलाकर कहा ये जितने लोग बैठे हैं ये सब हिंदू नहीं हैं, हिंसा से हिंदुओं को उन्होंने जोड़ा, वो करने का उनको कोई अधिकार नहीं है। मैं गर्व से कहता हूं कि मैं हिंदू हूं। उन्हें केवल मुझसे ही नहीं, उन्हें विश्व के सारे हिंदुओं से क्षमा मांगनी चाहिए जो उन्होंने किया है आज।
हाँ, इस मामले पे उनकी बहन प्रियंका गांधी वाड्रा जो हैं उनका एक स्टेटमेंट भी आया है कि हमारा भाई और Rahul Gandhi जो हैं वो ना तो हिंदू धर्म ना सनातन धर्म किसी का वो अपमान नहीं किए। इसको आप कैसे देखते हैं?
नहीं, अपमान कैसे नहीं किया, जो उन्होंने कहा है उसको आप रिवाइंड करके सुन लीजिए फिर, या तो वो कितने जितने संसद में लोग बैठे थे सबने सुना है, वो वो ये कैसे कह सकती हैं कि उन्होंने अपमान नहीं किया?
भगवान राम, भगवान शंकर, भगवान इसके साथ साथ अन्य धर्मों की भी बाकायदा वहाँ चर्चा हो रही थी, उसको तस्वीरें
उन्होंने सभी धर्मों की चर्चा की और भगवान शिव की तस्वीर के साथ जो उन्होंने किया वो भी उनको नहीं करना चाहिए था। किसी दूसरे व्यक्ति की धार्मिक आस्था से खिलवाड़ करने का उनको कोई हक नहीं है। भगवान राम को तो वो मानते नहीं है, तो उन्हें भगवान शिव की तस्वीर लाने की जरूरत क्यों पड़ी? और फिर भगवान शिव की भी तस्वीर लाकर वो उन्हें भगवान नहीं मानते, उनको महापुरुष कह रहे हैं। क्या ये हमारी आस्था से, धार्मिक आस्था से खिलवाड़ नहीं है? क्या ये हमारी सनातन संस्कृति से खिलवाड़ नहीं है? है। ये नहीं करना चाहिए था। और जिस तरह से वो तस्वीर को हैंडल कर रहे थे, कभी सामने दिखाते थे ऐसे, कभी रख देते थे, कभी इस तरह से हमारे यहाँ नहीं होता। हमारे यहाँ हमारे घर के मंदिरों में जब तस्वीर रख दी जाती है, जिसकी पूजा हम दिन रात करते हैं, सुबह शाम करते हैं, या हम साल के तीन सौ पैंसठ दिन करते हैं, वो जो, जो, जो तस्वीर जहाँ एक बार रख दी जाती है वो उठ, उठाते नहीं है, फिर हम उसको, उठती नहीं है, वो वो स्थापित हो जाती है।
अब Social Media पे भी सर काफ़ी चल रहा है, काफ़ी लोग भी चर्चा कर रहे हैं कि संसद में विकास के मसले पर चर्चा होनी चाहिए, बीजेपी विकास, डेवलपमेंट, इन तमाम मसलों को लेकर आगे बढ़ रही है, लेकिन अब फिर से धर्म और सनातन, हिंदुत्व, इन तमाम मसलों को लेकर विपक्ष आगे बढ़ रही है। इसको क्या देख रहे हैं, किस तरह से राजनीति हो रही है?
नहीं, विकास के मसले पर तो विपक्ष के पास कुछ है नहीं ना कहने के लिए। जितना विकास इन पिछले दस सालों में हुआ है वो अभूतपूर्व है। उतना विकास कभी पहले इतने सत्तर सालों में भी नहीं हुआ। उसके ऊपर तो वो कुछ कह नहीं पाएंगे, बिल्कुल भी एक उंगली भी नहीं उठा सकते वो। इसलिए उन्हें इस तरह के मुद्दे लाने पड़ते हैं।
तो इसलिए वो धर्म को और इस तरह की बातों को लेकर चर्चा कर रहे हैं।
तो आ, क्या हम ऐसा कह सकते हैं कि आने वाले दिनों में lok sabha के अंदर भी इस मास, इस मसले को लेकर आप चर्चा करेंगे, सवाल उठा देंगे कि इस तरह की जो चीज़ें हो रही हैं इसको भी लेकर आप क्या चर्चा करेंगे?
नहीं, बिल्कुल बिल्कुल उठाएंगे, व्हाई नॉट. जो इंडिविजुअल्स के धार्मिक आस्थाएं हैं, है ना, जो उनकी संस्कृति है, उसके ऊपर आपको कुछ नहीं कहना चाहिए। इस basic bottom line is this. आज देश बना है, संसद में चर्चा होनी चाहिए, विकास की होनी चाहिए, देश में जो करना है हमें उसके लिए होनी चाहिए हमें। और ये इस तरह की चर्चाओं का तो कोई मतलब, कोई अर्थ नहीं बनता। इस तरह से तो संसद चलेगी नहीं, काम आप देश के लिए क्या करेंगे आप संसद में बैठकर इस तरह से? तो अगर विपक्ष इस तरह से कर रहा है तो वो कैसे सहयोग देंगे? हम कैसे माने कि उनका कोई कंट्रीब्यूशन होगा इस देश को चलाने में? नहीं होगा। इसका मतलब तो सवाल तो उठेंगे, सवाल हम लोग उठाएंगे, बिल्कुल उठाएंगे।
निश्चित तौर पे बहुत बड़ा सवाल कर रहे हैं कि जिस तरह से नेताओं को, सांसदों को चुना जाता है कि वो देश का और जनता के हितों के मसले को लेकर आगे बढ़े, लेकिन जिस तरह से चर्चा आज हुई इस मामले को लेकर भी अब सवाल उठने शुरू हो गए हैं। वीडियो जर्नलिस्ट विपिन राय के साथ शंकर आनंद, News18 शंकर।